America समेत दुनिया के अलग अलग देशों में कोरोना वायरस के मामले बढ़ रहे हैं। हालांकि इस बीच एक अच्छी खबर भी सामने आई है। दरअसल America ने कोरोना की वैक्सीन का परीक्षण किया है। डॉक्टर ने सिएटल शहर में कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन सबसे पहले एक महिला को लगाई है। इस महिला का नाम Jennifer Haller है। जी हाँ, जिस महिला पर कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन का परीक्षण किया गया है उनका नाम Jennifer Haller है। जेनिफर तैंतालीस साल की हैं। Jenniferhaller एक टेक कंपनी में बतौर ऑपरेशन मैनेजर काम करती हैं। Jenniferhaller ने कहा, हम सभी बहुत असहाय महसूस कर रहे हैं। ऐसे में मेरे लिए कुछ करने का शानदार अवसर है। मेरी दो बेटियां मानती हैं कि स्टडी में भाग लेना काफी कूल है। कई देशों में Walter Reed Army Institute of Research सहित दुनिया भर में संभावित कोविड नाइन्टीन के टीके विकसित किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि जन स्वास्थ्य अधिकारियों का कहना है कि किसी भी संभावित टीके की पुष्टि में एक साल से अट्ठारह महीने का वक्त लगता है। ये परीक्षण पैंतालीस युवा और स्वास्थ्य सुरक्षा कर्मियों के साथ शुरू हुआ है। Video desk, Amar Ujala dot com. अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।